Friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. जैसा कि आपको पता है कि अंग्रेजी हमारे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है और इसके बिना हमारी ज़िंदगी अधूरी सी लगती है। तो हम लोग Indian Civilization and Culture, भारतीय सभ्यता और संस्कृति, जिसके राइटर का नाम है महात्मा गांधी, आज हम लोग वही चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि आपको पता होगा कि ट्वेल्थ बिहार बोर्ड एग्जामिनेशन यानी बिहार बोर्ड जो है उसका बारहवीं कक्षा का ये इंग्लिश पार्ट है, जो कि पूछे जाते हैं कितने मार्क्स में, हंड्रेड मार्क्स में पूछे जाते हैं और उसका ये फर्स्ट ही चैप्टर है Indian Civilization and Culture. आइए इसके बारे में कुछ जानते हैं, उसके बाद हम लेखक परिचय पर फिर आएंगे, या सबसे पहले लेखक परिचय पर आते हैं। नहीं, आज हम लोग देखते हैं अबाउट ऑथर के बारे में, यानी हमारे जो लेखक है Indian Civilization and Culture, उसके लेखक के बारे में जानते हैं। ऐसा तो आप सभी को पता है महात्मा गांधी कौन थे, कहाँ के थे, कब जन्म हुआ, इनकी पत्नी का नाम क्या था, बच्चे का नाम क्या था, एक वीडियो भी मैंने पहले अपलोड किया है। नहीं तो ये सारा चीज हुआ है, लेकिन छोटा सा आज परिचय हम देते हैं और उसके बाद स्टार्ट करेंगे Indian Civilization and Culture. सबसे पहले जो हमारे ऑथर है महात्मा गांधी, ठीक है, तो महात्मा गांधी जिनके बारे में आपने अभी तक सीखा कि इनका बॉर्न जो हुआ था, जन्म जो हुआ था दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। और अगर हम उस प्लेस की बात करें, उस जगह की बात करें जहां पर इनका जन्म हुआ था, तो ये हुआ था पोरबंदर, कहाँ पे, जो कि गुजरात है। नहीं, और गुजरात की अगर हम कैपिटल पूछे राजधानी, तो गांधीनगर है, नहीं, जहां से नरेंद्र मोदी बिलोंग करते हैं। नहीं, और ये फेमस थे किस रूप में, तो इन्हें भारत की जनता बापू और the father of the nation के नाम से जानते हैं, the father of the nation के नाम से जानते हैं। यानी हम अगर बात करें तो इन्हें कहा जाता है बापू या नेशन, यानी राष्ट्र के पिता, यानी राष्ट्र पिता के रूप में जाने जाते हैं। नहीं, उसके बाद इनको और देखा जाए तो यह एक ऐसे व्यक्ति जो थे जो स्पिरिचुअल थे। स्पिरिचुअल का मतलब आपको पता होगा, एक आध्यात्मिक व्यक्ति थे। आध्यात्मिक वह व्यक्ति होता है जिसे भौतिक सुख सुविधाओं से उतना लगाव नहीं होता है, और वैसा व्यक्ति जो कि मन की शांति के लिए इधर उधर या मन की शांति की खोज में लगे रहते हैं। नहीं, उसके बाद समझिएगा इनके पास दो वेपन्स थे। इनके पास कितने वेपन्स थे? दो हथियार थे, जिसका नाम आपको पता ही होगा, क्या था याद है? Truth and non violence. Truth and non violence ये चीफ वेपन्स थे, इनके मुख्य हथियार थे। पूछेगा कि which is the chief weapons of Mahatma Gandhi, तो आपको जवाब देना पड़ेगा ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस, सत्य और कौन चीज, अहिंसा। सत्य का मतलब तो समझते हैं, सत्य बोलना यानी कभी झूठ नहीं बोलना। आजकल तो 90 परसेंट लोग क्या 99 परसेंट लोग झूठ ही बोलने वाले पैदा लेते हैं, पता ना क्या खाकर जन्म लेते हैं। नहीं, और ये अहिंसा का मतलब होता है वैसा व्यक्ति जिससे किसी को कष्ट न पहुंचे। नहीं, ध्यान दीजिएगा, अगर आपकी बातों से भी किसी के दिल को चोट पहुंचती है तो वह अहिंसा कहलाती है। नहीं, वैसा काम जो दूसरे को क्या करे, ठेस पहुंचाता है, उसे हम लोग अहिंसा कहते हैं। और अगर हम आपका गर्दन भी उड़ा दे और प्रेम से आप कहिएगा कि गर्दन उड़ा दो, तो वो मेरा अहिंसा नहीं कहलाएगा। अहिंसा का मतलब है कि सामने वाले को किसी भी प्रकार से हानि ना पहुंचे और उसको ठेस भी ना पहुंचे। नहीं, समझ रहे हो बात को? केवल मार काट करना और ही हिंसा नहीं कहलाता है। अगर किसी व्यक्ति को आपकी आवाज से भी चोट पहुंच जाती है तो वह क्या कहलाएगा? हिंसा कहलाएगा। जैसे अगर मैं यहां पे आया और आपको कुछ करबी आवाजें सुना दी जिससे आपको ठेस पहुंचा, तो वह क्या होगा? हिंसा होगा। लेकिन अगर मैं आपके फायदा के लिए कुछ कर रहा हूं तो वह हिंसा नहीं कहलाएगा। समझ रहे हो बात को? समझो, हिंसा और अहिंसा। यहां पे लोग क्या समझते हैं कि हिंसा का मतलब होता है मारकाट और अहिंसा का मतलब होता है बिल्कुल शांति। ऐसी नहीं है। आपकी आवाज पर भी क्या होनी चाहिए? कंट्रोल होनी चाहिए। नहीं तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद जैसा कि आपको पता है कि ये जो थे इंडियन पॉलिटिक्स में डोमिनेटेड रहे। इंडियन पॉलिटिक्स में डोमिनेटेड का मतलब होता है समर्पित रहना। समर्पित मतलब पूरे तहे दिल से देश के लिए आ, काम करना। डोमिनेटेड रहे इंडियन पॉलिटिक्स में। तो कब से कब तक? तो फ्रॉम 1915, 1915 टिल 1948, क्योंकि इनकी मृत्यु कब हुई थी आप सबको पता ही है, 30 जनवरी 1948 को इनको मृत्यु हो गई। तो डोमिनेट इंडियन पॉलिटिक्स में, ठीक है, ये जो थे पूरी तरीके से समर्पित रहे 1915 से लेकर 1948 तक। चूंकि दक्षिण अफ्रीका से लौट कर आए थे कब? 1915 में, 10 जनवरी 1915 को, और इनकी मृत्यु हो गई थी 30 जनवरी 1948। एक अभागे नाथूराम गोडसे ने इसे गोलियों से भूंज दिया जब ये प्रार्थना के लिए जा रहे थे। करेक्ट है। उसके बाद आप सभी को पता है कि इनकी मृत्यु हुआ था 30 जनवरी कब? 1948 को। नहीं, और उसके बाद इनकी एक ऑटोबायोग्राफी है। ऑटोबायोग्राफी का नाम जानते हो क्या होता है? ऑटोबायोग्राफी का मतलब होता है जिसे अपने बारे में खुद लिखता है लोग, तो उसको ऑटोबायोग्राफी कहते हैं। और जब आपके बारे में कोई व्यक्ति लिख देता है तो उसको हम बायोग्राफी कहते हैं। कोई दिक्कत नहीं है। ऑटोबायोग्राफी यानी आत्मकथा, आत्मा माने आत्म खुद और कथा माने उनकी कहानी। तो ऑटोबायोग्राफी याद रखिएगा, जब आपके बारे में कोई दूसरा लिखेगा तो बायोग्राफी कहलाएगा, और जब आपके बारे में को अपने खुद लिख के जाइएगा ऑटोबायोग्राफी। तो इन्होंने लिखा था my experiments, my experiments with truth, सत्य के साथ मेरा प्रयोग, सत्य के साथ मेरा प्रयोग। ट्रुथ माने सत्य, विद माने के साथ, और माई माने मेरा, एक्सपेरिमेंट्स माने अनुभव होता है या प्रयोग जो कही, तो सत्य के साथ मेरा प्रयोग, करेक्ट है। और ध्यान रखिएगा, इन्होंने एक पत्रिका में भी काम किया था और उसका नाम था मैगजीन का यंग इंडिया। यंग इंडिया, इन्होंने एक मैगजीन्स में काम किए थे यंग इंडिया, ठीक है। और उसके बाद एक चीज और बता दूं, बेहतरीन चीज है कि ये जो थे व्यक्ति वह विश्वास करते थे किस चीज में, ये कोई फिजिकल चीज जो होती थी, शारीरिक चीज जो शारीरिक सुख पहुंचाता है, मटेरियलिटी जो होती है, भौतिकतावाद। मटेरियलिटी का मतलब क्या होता है? भौतिकतावाद में विश्वास नहीं करते थे। इनका कहना था क्या, मोरल बीइंग, इनका विचार था कि एलिवेट्स द मॉरल बीइंग, मतलब नैतिकता को बढ़ावा देते थे, ठीक है। यानी मनुष्य को एक नैतिकतावादी होना चाहिए, मनुष्य को एक सत्यवादी होना चाहिए, अहिंसावादी होना चाहिए। और यहाँ पे मोरल बीइंग का मतलब है कि जो आपके संस्कृति ने, आपके पूर्वजों ने जो नींव डाल के गए हैं उसको आगे बढ़ाना है और सत्य और असत्य के बीच के ज्ञान को रखना है। कौन सा सत्य है, कौन सा असत्य है, अगर आप जान लेते हैं तो यही कहा जाता है कि आप नैतिक आदमी है। नहीं, नैतिकता का अर्थ क्या है? अपने संस्कृति में सीखी हुई चीजों के आधार पर सत्य और असत्य के बीच के अंतर को जान लेना। जैसे आज हम लोग क्या करते हैं, आजकल के माता पिता जो होते हैं दिन रात बच्चे को कहते हैं पढ़ो पढ़ो। क्या पढ़ने से हो जाएगा? नहीं, पढ़ने का एक समय होता है और प्लस आपके कहने से बच्चा पढ़ेगा नहीं। बच्चे को आपको ज्ञान देना है कि पढ़ने से क्या फायदा है, नहीं पढ़ने से क्या हानि है। नहीं, आप जीवन में कैसा जिंदगी होगा एग्जाम्पल दीजिए, और अगर न पढ़ेंगे तो कैसा जिंदगी होगा, तो ये सारा चीज बताना है। अब आपको करियर के बारे में भी बताना है। आजकल बिहार में तो पता ही आप लोगों को कि हम लोग आज तक लक्ष्य ही नहीं बनाते, तो कब मरने पर लक्ष्य बनाओगे? हम लोग का कोई एम ही नहीं है। जन्म ले लेते हैं, स्कूल जाते हैं, लेकिन कोई एम है क्या? बिना एम का पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, कहिया एम बनेगा? तो जब मैट्रिक इंटर क जाएंगे तब सोचेंगे। तो तालुका तोरा लाई धरती रुकल रहेगा सोचेला कि आदमी जन्म लेता है उसी समय से उसका लक्ष्य क्या हो जाता है, निर्धारित हो। आप ही सोचो, जब आपको अगर जाना होता है, महाराष्ट्र जाना हो, नागपुर जाना हो, तो क्या करोगे? स्टेशन पर पहुंच के या तब लक्ष्य बनाओ कि जाना कहाँ है, बोलो।
सोचो, अगर तुम स्टेशन पर गए हो तब पूछेगा अच्छा स्टेशन पर पहुँचते ना तब सोचेंगे कहाँ जाना है, महाराष्ट्र जाना है कि गुजरात जाना है कि त्रिपुरा जाना है ना, कि हमको कहाँ जाना है। तो सोचो, तो क्या वहाँ पे आपको टिकट मिल जाएगी कंफर्म? नहीं, कंफर्म टिकट मिलेगी, टिकट भी नहीं मिलेगी और आपको उतना खर्चा भी नहीं रहा कि कहाँ पे कैसा है, उसका इंतजाम भी नहीं करेंगे, तो कभी भी कहीं पहुँच नहीं पाएँगे। नहीं, तो इसीलिए हम लोग को पहले लक्ष्य बना लेना कि करना क्या है। अब करना क्या है इसके लिए तो आपको करना पड़ेगा एक चीज, सब कुछ जानिएगा तब ना पता चलेगा। आप जानते ही नहीं है कि बैंकिंग क्या है, एसएससी क्या है, नहीं रेलवे क्या है, कैसे जॉब होता है, तो क्या हमको कोई लक्ष्य मिलेगा? अब पापा को मन था इंजीनियर बनने का, नहीं, पापा को मन था कि हम बैंक मैनेजर बने, उनका ख्वाब नहीं पूरा हुआ था, तुमसे करवा रहे हैं, तो क्या उसे कर लेगा बच्चा? नहीं। इसलिए बच्चे को सब कुछ जानकारी दी जाए और उसमें से कहो कि तुमको जो अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है, उसको तुम चॉइस करो। नहीं, जैसे सरस्वती पूजा में विभिन्न तरह के मिठाइयां आएगी, नहीं, तो उसमें क्या होगा, कहेंगे अच्छा हमको काला जामुन दो, तो हमको मीठा ना रसगुल्ला दो, तो फलना दो, चिलना दो। ऑप्शन है तब ना मांगोगे, ऑप्शन नहीं तो मांग पाओगे। इसलिए सबसे पहले तुम लोग लक्ष्य बना लो कि करना क्या है। वैसे मैं एक दिन क्लास दे दूँगा कि आप कौन कौन से करियर में कैसा कैसा एम होता है। पढ़ाई से ज्यादा इंपॉर्टेंस है लक्ष्य निर्धारण, वैसे ही ना पढ़ोगे। और तुम लोग भगवान ने अच्छी जगह पर भेज दिए हैं, आर्ट्स क्लास भी कर रहे हो, साइंस से तो लाख गुना अच्छा क्लास कर रहे हो। चूंकि आप जब जनरल कंपटीशन में जाने वाले हैं तो आपको यही पढ़ाई फिर से पढ़ना पड़ेगा। और साइंस वाले के लिए ऑप्शन लगभग बंद होंगे, नहीं, क्योंकि आपको बहुत सारे सब्जेक्ट है आर्ट्स में। अरे साइंस में तो तुम हिस्ट क्या करोगे, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी मैथ चार को लेकर चलोगे, लेकिन इसमें तो बहुत सारे हैं। जब साइंस वाले को जनरल कंपटीशन में आना पड़ता है तो कितना कठिनाई होती है, फिर से यही इतिहास पढ़ना पड़ेगा, मजा आ जाएगा। सोचो तुम दो साल बचा लिए हो, दो साल बर्बाद किया है। नहीं, हाँ साइंस वाले का भी करियर खराब नहीं है, बड़े बड़े साइंटिस्ट बनते हैं, लेकिन आर्ट्स वाले का भी करियर बहुत बड़ा है। अगर बहुत बड़े ज्योग्राफी के ज्ञाता बने तो तुम बन जाओगे, जानते हो कौन, अंतरिक्ष यान में जाने वाले व्यक्ति ही नहीं बनोगे, बल्कि पूरे अंतरिक्ष का जो भविष्यवाणी करने का काम करता है, पूर्वानुमान लगाता है, वो कौन लगाता है? वो भूगोल के जानने वाले ही लगाते हैं। ग्रह नक्षत्र सब कौन बताता है? सारा वही। लेकिन हम लोग अपने टॉपिक से भटके नहीं। हमारा टॉपिक क्या है? Indian Civilization and Culture, भारतीय सभ्यता और संस्कृति, जिसके बारे में बताया महात्मा गांधी के बारे में। बॉर्न 2 अक्टूबर 1869, 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर, प्लेस जन्म हुआ था पोरबंदर गुजरात में। इनको जाना जाता है बापू और the father of the nation known as. और ये कैसे व्यक्ति थे? स्पिरिचुअल, बिल्कुल से आध्यात्मिक व्यक्ति थे, जो पहले मन की शांति की खोज में रहते थे।
वीपन्स, इनके टू चीफ वीपन्स थे, मुख्य हथियार थे truth and non violence, non violence, सत्य और अहिंसा। डोमिनेटेड इंडियन पॉलिटिक्स में डोमिनेटेड रहे, समर्पित रहे 1915 से लेकर 1948 तक, नहीं 1915 से लेकर 1948 तक। और डायड, इनकी मृत्यु हो गई 30 जनवरी 1948 को, किसके हाथों? नाथूराम गोडसे के हाथे। ऑटोबायोग्राफी, इन्होंने अपनी एक जीवनी आत्मकथा लिखकर गए जिसका नाम था माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ, सत्य के साथ मेरा प्रयोग। एक मैगजीन्स के लिए काम किया जिसका नाम था यंग इंडिया और एलिवेट्स द मोरल बीइंग, इन्होंने नैतिकता को बढ़ावा दिया। तो ये था आज का एक छोटा सा कवि परिचय। लेकिन हम सबसे पहले चाहते हैं कि आपको कवि परिचय दिया जाए, नहीं तो आइए अपने अपने अगर बुक है तो खोलिए और नहीं है तो मेरी आवाज को सुना जाए, ठीक है। जो लोग नहीं आ रहे हैं उनके लिए भी हार्दिक शुभकामनाएं, क्योंकि आप YouTube के माध्यम से आराम से क्या कर लेंगे, पढ़ लेंगे। तो मैं आपके सुविधा में मौजूद हूं, लेकिन आपका भी कर्तव्य है कि इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा क्या करें, लिंक शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन कॉल पे प्रेस करें। तो आइए स्टार्ट करें, करें शुरुआत। चले शुरुआत करते हैं Indian Civilization and Culture, भारतीय सभ्यता और संस्कृति। इसके पहले कि मैं आपको भारत क्या है, सभ्यता क्या है, संस्कृति क्या है बताऊं, उससे पहले मैं आपको बता दूं महात्मा गांधी के बारे में और जानकारी दे दूं। तो जानकारी लेने के लिए तैयार हैं? तो शुरुआत करें। तो बिहार बोर्ड का जो बुक है, बुक भी आप लोग देख चुके होंगे। कौन सा बुक है आपका? रेनबो। नहीं, रेनबो दिख रहा है? <laughs> चलिए, तो रेनबो पार्ट टू है, क्लास ट्वेल्व का हंड्रेड मार्क्स बुक है। तो उसमें ये बाबा भी दिख रहे होंगे, देखिए तो दिख रहे हैं। चलिए, तो यही महात्मा गांधी के बारे में जानकारी लेते हैं, शुरुआत करते हैं। क्या रेडी है? तैयार है ना पूरा जोश के साथ? चलिए, इस बार इंग्लिश कमजोर नहीं रहेगा, मैं वादा करता हूं कि आप लोगों का इंग्लिश इस बार कमजोर नहीं रहेगा। इस बार एम लेके चलेंगे सौ में सौ, ठीक है। अब क्या होता है आगे देखते हैं। तो शुरुआत करें। मोहनदास करमचंद गांधी, आपको पता है कि महात्मा गांधी का फुल नेम जो था मोहनदास करमचंद गांधी था, जिसको शॉर्ट में एम के गांधी के नाम से भी जानते हैं। इनके पिता का नाम था करमचंद गांधी। स्टार्टिंग है मोहनदास करमचंद गांधी 1869 टू 1948, मतलब जन्म अठारह सौ उनहत्तर और मृत्यु 1948। कोई दिक्कत? पॉपुलरली, पॉपुलरली का मतलब लोकप्रियता के आधार पर या लोकप्रिय रूप से नॉन जाने जाते एज के रूप में बापू और the father of the nation. कहता है मोहनदास करमचंद गांधी लोकप्रिय रूप से जाने जाते हैं एज बापू और the father of the nation, राष्ट्रपिता या बापू के नाम से जाने जाते हैं। कोई दिक्कत है? एक एक वर्ड देखो, पॉपुलरली लोकप्रिय रूप से, नॉन जाने जाते हैं, एज के रूप में बापू, बापू और the father of the nation राष्ट्रपिता। वाज मोर, मोर माने और अधिक, स्पिरिचुअल लीडर आध्यात्मिक नेता, देन अ पॉलिटिशियन एक राजनीतिक से ज्यादा आध्यात्मिक लीडर के रूप में, नेता के रूप में जाने जाते हैं। कौन जाने जाते हैं? महात्मा गांधी। ही सक्सेसफुली, वह सफलतापूर्वक, यूज्ड प्रयोग किया करते थे, यूज्ड माने कि प्रयोग करना, ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस सत्य और अहिंसा, एज के रूप में द चीफ वीपन्स, किसके रूप में? मुख्य हथियार के रूप में। दो मुख्य उनके हथियार थे, एक सत्य और दूसरा अहिंसा। नहीं, वीपन्स हथियार, अगेंस्ट, अगेंस्ट माने के खिलाफ, किसके खिलाफ? द ब्रिटिश रूल, अंग्रेजी शासन के विरुद्ध, इन इंडिया, कहां पे? भारत में। भारत में अंग्रेजी शासन के खिलाफ चीफ वीपन्स मुख्य हथियार के रूप में सत्य और अहिंसा का वे सफलतापूर्वक प्रयोग किया करते थे। कोई दिक्कत? तो आगे बढ़ जाए। नेक्स्ट लाइन है एंड और हेल्प्ड मदद किए इंडिया गेन इंडिपेंडेंस, भारत के स्वतंत्रता पाने में। गेन माने पाने में, इंडिपेंडेंस माने स्वतंत्रता, और नहीं ठीक है, हेल्प माने मदद। मतलब यहां पे बोल रहे हैं कि help India gain independence, Bharat को आजादी दिलाने में ये मदद किए। कौन मदद किए? किस रूप में किए? टू वीपन्स के रूप में, सत्य और अहिंसा, यही उनके मुख्य हथियार थे और इसी के बल पर उन्होंने हमारे देश को आजाद कर दिया। नहीं, मैं कहता है कि जिंदगी भर अहिंसा के पुजारी थे और अंत में हिंसा के शिकार हो गए। नहीं, सब दिन कहे कि दूसरे को मारना नहीं, काटना नहीं है, दूसरे को अपशब्द नहीं बोलना है, दूसरे के सामने अच्छे शब्दों का प्रयोग करना है, लेकिन अंत समय आया तो कह गए कि हम चलते हैं, गोली से भूंज दिया गया इनको। नहीं तो ध्यान रखिएगा, मैं कहता है कि दुश्मनी जिससे रहता है उसी से लोग उसके घर वाले प्रेम भी कर देते हैं। बेवफा सनम देखे हो, सनम बेवफा देखे हो, सनम बेवफा में जिस घर से रहता दुश्मनी उसी के साथ लड़की भाग जाती है। नहीं देखना तनी मुंह भी, यानी कहता है कि जिस चीज से जितना नफरत करोगे ना उतना ही तुमको खींचेगा, जिससे ज्यादा प्रेम होगा ना उससे दूर भागोगे। अब पढ़े भी हो क्लास टेन में साइंस में नहीं कि समान आकर्षण, जो समान जिसमें क्या होते हैं आवेश होते हैं एक दूसरे को नहीं, दूर भगाते हैं, नहीं। और जब अपोजिट चार्ज जो होते हैं, विपरीत जो चार्ज होते हैं, वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। पढ़े हो ना? चुंबक को देखना, चुंबक का दोनों चार्ज एक साथ कर दोगे भगाएगा, कतनो ऊपर बैठियो रहोगे ना तैयो उठा देगा, नहीं। लेकिन जब वही विपरीत चार्ज मिलेगा तो एक दूसरे को आकर्षित कर लेता। दुनिया का रूल है, इसे ना कोई तोड़ा है ना कोई तोड़ पाएगा। और जिंदगी का रीत है, जो आया है सो जाएगा। इसलिए मोह माया में मत पड़ो बच्चे लोग। अपनी जिंदगी जीना है ना तो कैसे जियो? अपने तरीके से जियो। जैसे किसी से प्रेम होगा ना, चाहे माता से हो, चाहे भाई से हो, चाहे कन्या से हो, मैंने कह रहे हैं, ठीक है, यानी जैसे ही प्रेम होगा आपका जिंदगी में एक घून लग जाएगा। देखते हो दो, कभी देखना जैसे किसी दिन भर टेंशन में फोन काहे ना उठाया तो मैसेज क्यों नहीं किया ना, ऐसी वाला ना होता, लड़ाई झगड़ा, कुत्ता लेखा मुंह कल सब मसुआ ले की होलो ना, कुछ पते नहीं चलता, बैठल बैठल रोए लगतो, आंख से टप टप, हम न जीवे ओकरा बिना, बाप रे बाप मर जाए मरना जो ऐसो तक तो कंकाले हते, धरती के बोझे हते। चल तो यहाँ पे हाँ बाबू, सत्य और अहिंसा माने क्या? हाँ बिल्कुल अच्छी क्वेश्चन है। सत्य का मतलब होता है कि जो हमारा दुनिया बना हुआ है जिस चीज के लिए, उसके विरुद्ध नहीं बोलिए, समझ रहे? अगर कहते थे नेचर ने हमको ऑक्सीजन और हाइड्रोजन से वाटर बना है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन को मिलाने से जल बनता है, तो बिल्कुल सत्य बातें, दो और दो चार होती है, बिल्कुल सत्य बातें हैं, नहीं। और शादी के समय अच्छे शब्दों का प्रयोग कीजिए, मंत्रों का उच्चारण कीजिए, जो विध है उसके नहीं उसी के अनुसार चलिए। ये बोल रहे हो तो सत्य है, लेकिन जो बनाई गई रीति रिवाज संस्कृति है या जो दुनिया में एक चल रहा है मानवता, उसके उल्टा बोलिएगा तो असत्य है। अगर हम कहे असत्य क्या है, हम बोले कि ना कि सूरज उगने के बाद रात होता है, ठीक है, और उसमें लोग दिन भर काम करते हैं। अब बताओ क्या ये सत्य बात है? हम बोले कि तू बारहवीं में पढ़ता मत, बारहवीं में ऐसे लड़का पढ़ता है, पढ़े के लूर उर नहीं है, बारहवीं में चलाया तू तो दसवां में पढ़ता है, मान दसवां में। अभी झूठ है कि सत्य है? बोल। झूठ। असत्य का मतलब झूठ। जैसे हम देखे कि ओकरा मारलक दू चार झापड़, हम एकरा कहले न कुछो न कहलको तो दुलार से सटल कर हाथ, ये क्या है बोलो? हम भाई तुम्हारे जेबी से पैसा निकाल रहे हैं, हम देख रहा है वो बगल वाला कहता है ना पैसा वैसा न निकाला, गिनत रहे ना, तो बोलो सत्य है क्या असत्य है? यही है असत्य। सत्य का मतलब होता है जिस जो आप आंखों से देखे हैं, जो बातें सही है उसी को ऐसा ही बोल देना सत्य है। अहिंसा क्या है? जब मेरी बातों से आपको तकलीफ पहुंच जाए, समझ रहे हो? जैसे अभी हम कहे बेलाले जी न है, अगर हम बेलाल जी के कहे कि लूर उर नहीं है पढ़ने का, चल आते हैं कोचिंग में, हाँ, कता अच्छा काम उम करते। अब आप मेरी बात से आपको तकलीफ लग गया, नहीं लगा? तो यही मेरा क्या है, अहिंसा हमने कर लिया, हम एगो पाप कर दिए। हम कहे कि बेलाल जी अच्छे लड़के, देखो कोई बच्चा बुर्बक भी है, चाहे कोई सुनो है, दुनिया में कोई बुर्बक पैदा लेता नहीं है, नहीं बुर्बक बनाया जाता है या ना बन, बनता कैसे, माहौल बनाता है। तो अगर आपको मान लीजिए हम कहते हैं कि तुम अच्छे लड़के हो, पढ़ने वाले हो, अच्छे संगत में रहोगे, अच्छे बन जाओगे, जैसा सब बनता है ये सब अफसर वैसे तुम भी बनोगे, तुम में भी काबिलियत है, तो ये बात से अच्छा लगा। चापलूसी वाला बात ना, जो रियलिटी है वह जब हम बोले, अब चापलूस वाला ना कि बाप रे तो, तो बहुत अच्छा आदमी हो, तो ऐसे तो ऐसे तो ऐसे मदद कर लो, ऐसे मदद कर, हमरो पाँच सौ से मदद कर दो, ठग लिए। तो ये नहीं, अगर आप अच्छे तरीके से किसी को बोलते हैं, सही बातें बोलते हैं, दूसरे को तकलीफ नहीं होते, तो वो मेरा क्या है, वो मेरा अहिंसा। लेकिन दूसरी बात, अगर आपके जिंदगी दाव पर लगी हुई है और उस समय हम कुछ ऐसे शब्द का प्रयोग करते हैं जो तुमको खराब लग रहा है लेकिन तुम्हारा लाइफ बनने वाला है, तो फिर यह अहिंसा नहीं होगी। जैसे अभी आप लोगों को उतनी समझ नहीं है, नहीं, कुछ बातें ऐसी हो सकती है जैसे हम बड़ा प्रेम से बोलते हैं, लेकिन हमको लगेगा कि यह आदत आपके जिंदगी को बर्बाद कर देगी, तो मैं कड़ा हो जाऊंगा, उस समय आपकी नजर में मैं गिर जाऊंगा कि सर हमारे साथ कोई से बोले, झरकटा दिए। जैसे संध्या जी या पूजा जी के एक दिन बोल दिए, अब उल्लेख को दिन से रगड़ ले, लेकिन फिर अब अच्छा बने के कोशिश कर रहा है ओकरा दिल में कि तनका जगह मिले, तनी अच्छा कहे ना। तो कहने का मतलब है कि मैंने आपके लिए वो बोला, कभी मैं बोलूंगा, क्योंकि जो बाल बच्चे को पोसते हैं वह हर तरीके से पोसते हैं। कुम्हार जब बर्तन बनाता है तो प्रेम से भी सहलाता है और मार थप्पड़ से भी सहलाता है, देखना नहीं। तो ये है, सब कुछ बरसाएंगे, लेकिन आदमी की पहचान करना बड़ा मुश्किल है बाबू। हम ना कहते कि हम पर विश्वास करो, हमारे साथ भी धोखा हो सकता है, क्योंकि दुनिया में 99.999 कतनो लगा दो, ठीक है, सब दुनिया में ऐसे लोग जन्म लेते हैं जो मक्कार होते हैं, झूठ पर जीते हैं, बेईमानी होता है, घुसखोरी होता है, चापलूसी होता है। ऐसा नहीं कि दुनिया में अच्छे लोग नहीं है, लेकिन उसकी परसेंट क्या है, कम है। इसलिए खुद पर विश्वास करो। भगवान माँ सरस्वती, बोलना तो नहीं चाहिए, माँ सरस्वती के पास दिन भर बैठने से ज्यादा बेहतर है कि तुम अंदर के ज्ञान को निकालो कि हमारे के अंदर क्या कमी है, हमने क्या कर दिया, मेरा क्या कर्तव्य है, मेरे माँ बाप ने क्यों लाया धरती पर। खुद को पहचानना सबसे बड़ी बात है। जब तक दुनिया को खोजोगे कुछ मिलेगा। कस्तूरी देखते हो किसके पास? मृग के पास होता है कस्तूरी। दिन भर भटकता कि सेंट कहां से आ रहा है, सेंट का क्या मिलेगा उसको? और तो ओकरा अंदरे से आ रहा है, नहीं। तो उसी प्रकार से हम लोग ज्ञान की खोज में चल जाते हैं कैलाश पर्वत पर। अरे ज्ञान है कहां? तुम्हारे अंदर है ज्ञान।
अब अनहार में नहीं, अंधकार है और ऐसी जाके तुम खोज रहे हो कोई चीज तो मिल जाएगा कि टॉर्च लाओगे और तुम्हारा मान लो चाबी है, की है ताला का, चाबी गिर रहा तोरा पोखरी पर, तू घर में टॉर्च रात भर बारहो तो मिल जाता। तो ज्ञान अंदर है, अपने आप को पहचानो। गांधी जी यही सब बात बोलते हैं कि ज्ञान जो है से कहाँ है, आपके अंदर है, उसको खुद खोजो, दूसरे के बारे में मत सोचो। किसके बारे में सोचो? अपने बारे में सोचो। तो यहाँ पे अहिंसा समझे। तो आज से अगर बातों से आपके किसी को तकलीफ हो जाती है तो समझ जाओ कि वह आपने अहिंसा कर दिया। क्लास में भी किसी को कुछ बोलने से अगर दुख होता है, अच्छा ही शब्द क्यों ना हो, अगर उसको तकलीफ होती है नहीं, तो वह क्या कहलाएगा? अहिंसा कहलाएगा। छोड़ दो, छोड़ दो। मॉर्निंग, ध्यान दिया जाए आगे लिखा कि फ्रॉम 1915 टिल 1948। ध्यान दीजिएगा एक बात को, किसी भी सेंटेंस में फ्रॉम के साथ किसका प्रयोग किया जाता है? टिल का प्रयोग किया जाता है, या फ्रॉम के साथ टू का प्रयोग किया जाता है। करेक्ट है? इसका मतलब होता है कि जहां से शुरुआत हो और टिल या टू का मतलब जहां अंत हो। जैसे अगर मैं कहूं कि मैं हाजीपुर से लेके पटना तक जानता हूं, तो I know from Hajipur to Patna. बोले कि अगर मैं जन्म से मरते दम तक आपका साथ निभाऊंगा, तो फ्रॉम बर्थ टिल डेथ। नहीं तो एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? फ्रॉम और टिल का। शुरुआत करेंगे उसमें फ्रॉम और जहां पे अंत होगा उसमें टिल। ध्यान दीजिएगा, यहां पे लिखा गया है कि फ्रॉम 1915 टिल 1948, 1915 से लेकर 1948 तक ही कंप्लीटली पूरी तरीके से डोमिनेटेड, डोमिनेटेड मतलब होता है पूरी तरह से समर्पित रहे इंडियन पॉलिटिक्स, भारतीय राजनीति में। याद रखिएगा, ही कंप्लीटली डोमिनेटेड इंडियन पॉलिटिक्स, भारतीय राजनीति में वह पूरी तरीके से समर्पित रहे। कब से कब तक? 1915 से लेकर 1948 तक। अरे पीछे बच्ची ध्यान दीजिए। अगला है he died, he died at the hands of a fanatic. He died, वे मारे गए, डाइड माने मारे गए, at the hands of fanatic, एक धर्मांध। धर्मांध का मतलब समझते हो क्या होता है? धर्म में अंधा होकर। जैसे कोई मुस्लिम है, यानी कोई हिंदू है, कोई इस्लाम है, को स्वीकार करता है, कोई क्रिश्चियन को, तो वह अपने धर्म के प्रति इतना अंधा हो जाता है कि उसको कुछ दिखाई।
लेकिन कभी धर्म पर अंधा होना चाहिए क्या? जैसा हिंदू है वैसा मुसलमान है, वैसे ही सिख है, वैसे ही ईसाई है, सब तो एक है, सभी तो मानव ही है। लेकिन हम लोग भूल जाते हैं और धर्म में कि मेरे हिंदू धर्म को उसने बदनाम किया, मेरे इस्लाम धर्म को बदनाम किया, और हम लोग कुछ देखते नहीं और सामने वाले को जान ले लेते, जो कि पूरी तरह से क्या है, गलत है। सबके शरीर में वही खून है, सबके शरीर में वही आत्मा है, सबके शरीर में वही सुख दुख का अनुभूति है। नहीं, ये धर्म क्या है? धर्म तो हम लोगों ने बनाया है। कौन बनाया है? क्या जब दुनिया की शुरुआत हुई तो क्या यहाँ पे कोई हिंदू, कोई मुसलमान, कोई सिख, कोई ईसाई था? नहीं। और कोई जाति था कि हम राम है तो हम पासवान है तो हम सिंह है तो हम वर्मा है, क्या था? लेकिन ये हम लोगों ने बनाया, डिवाइड कर दिया, समाज को बर्बाद कर दिया। तो यही कहते हैं कि एक फैनेटिक, फैनेटिक माने धर्मा, धर्मांध, धर्म में अंधा होकर। अब कैसे समझाए? चूंकि आपको पता है वो दिन 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को वो दर्दनाक रात, जब हम दो नहीं, पिता और पुत्र, भारत और पाकिस्तान एक दूसरे से क्या हो रहे थे? जुदा हो रहे थे। जुदा हम हो गए तुमसे नहीं, लेकिन हम गाना भी गाए थे उस दिन विदाई के समय, जब बारहवीं कक्षा का विदाई हो रहा था तब आप लोग आए नए घर में। तो यह ध्यान रखिएगा, तो उनको लगा क्या कि ये हमारे हिंदू भाइयों के साथ नाइंसाफी हो रही। किनको लगा? नाथूराम गोडसे को। क्योंकि महात्मा गांधी कहा करते थे कि इस देश का विभाजन तभी हो सकता है जब मेरे लाशों से गुजरेगा लोग, नहीं तो नाथूराम गोडसे ने कहा ठीक है, तब तो आजादी मिल गई, तो लाश से गुजार देते हैं हम आपको, नहीं। तो ध्यान रखिएगा ये सारा चीज था। चूंकि महात्मा गांधी ने पाकिस्तान के लिए बहुत सारे करोड़ों में पैसा दिए थे और वे उनको विश्वास था कि दो भागों में बांट देने से हिंदू और मुसलमान के बीच का जो झगड़ा है वह सदा सदा के लिए क्या हो जाएगा, समाप्त। लेकिन क्या हुआ? जुदा होने से प्रेम घटता नहीं है, बढ़ता है। लेकिन एक बात रखिएगा, जब दोनों के बीच दरार पैदा कर दीजिएगा, बाउंड्री बना दीजिएगा, तो जिंदगी भर के लिए दुश्मनी बन जाएगी। नहीं देख तो भाई और भाई के बीच में बीच में आंगन का बंटवारा हो जाता है। जब नजर पड़ता है गाली के मुंह से ना, कभी भी दोस्ताना बिहेव रहता है। अरे शादी से पहले तो बड़ा प्रेम था, दोनों भाई के लिए कोई छूता था तब मार देता था मिलकर ना, और आज क्या हो गया? तो दीवार, वही भारत और पाकिस्तान के बीच जो एक बाउंड्री लग गई। नहीं, आपको पता है रेड क्लिफ जो बाउंड्री है, एलओसी, लाइन ऑफ कंट्रोल, भारत और पाकिस्तान के बीच की जो सीमा रेखा बनी, वही सीमा रेखा भारत के लिए क्या बन गई और पाकिस्तान के लिए सदा सदा के लिए दुश्मनी पैदा कर दिया। अगर दोनों एक साथ रहता तो लड़ता, लेकिन जोरे रहता, कहां जाओगे?
अगर हिंदू मुसलमान, अभी यहाँ मुस्लिम नहीं है क्या, इस्लाम नहीं है, हिंदू नहीं है, सब है, लेकिन कितना प्रेम से। पाकिस्तान में जो इस्लाम रहते हैं उससे कई गुना अच्छे तरीके से कहां पे है, भारत में सुखी संपन्न है। वहां पे तो जीने का भी अधिकार नहीं है, नहीं, लेकिन वहां पे अधिकांश पैसे 80% पर खर्च होते हैं। तो महात्मा गांधी को लगा कि ऐसा हो जाएगा, जब दोनों भाई अलग-अलग रहेगा अपने अपने घर में तो दोनों के बीच दोस्ताना आएगा, लेकिन हुआ उल्टा। और यही पसंद नहीं आया एक फैनेटिक नाथूराम गोडसे को। कहा कि ठीक है बाबा, आप तो मेरे देश का बंटवारा करवा दिए नहीं, और बार-बार हम लोग को झुका देते हैं, भूखे रहते हैं, आप तो एक बूढ़े हो गए हैं और ऊपर से अनशन करते हैं, मर जाएगा तो हम लोग बर्बाद हो जाएंगे, इसलिए मैं आपको सदा सदा के लिए ही क्या करता हूं, सुलाह देता हूं। अब अच्छा किया बुरा किया क्या किए ये तो भगवान जाने और जाने मारने वाला और इंसाफ दिलाने वाला, लेकिन जो हुआ अच्छा नहीं हुआ। चूंकि गांधी जी जैसा व्यक्तित्व का पैदा लेना इस धरती पर अब शायद ही दुर्लभ है। नहीं, आज तो लोग नेता आते हैं, लेकिन हम लोग भटकेंगे नहीं, हम लोग अपने टॉपिक पे रहेंगे, Indian Civilization and Culture. और 1915 से लेकर 1948 तक पूरी तरीके से भारतीय राजनीति में डोमिनेटेड, छाए रहे, पूरा छाए रहे चारों तरफ। जिधर जाओ तहां किसका नाम आता था, तो महात्मा गांधी का ही नाम आता था। नहीं, He died at the hands of a fanatic on 30 January 1948. उन्हें, उनकी मृत्यु हो गई एक फैनेटिक, धर्मांध, धर्म में अंधा होकर, धर्म के लिए नहीं पागल होकर एक व्यक्ति ने 30 जनवरी 1948 को गोली से भूंज दिया। नहीं, his autobiography, उनकी जो आत्मकथा है, इसका नाम है माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ, सत्य के साथ मेरा प्रयोग, एंड the numerous, और बहुत सारे आर्टिकल्स that he wrote, उन्होंने लिखे फॉर यंग इंडिया, किसके लिए? यंग इंडिया के लिए। एंड the speeches, और स्पीचेज, स्पीच का मतलब जानते हो, और उन्होंने बहुत सारे भाषण दिए, ठीक है, डिलीवर्ड ऑन डिफरेंट ओकेजन्स, विभिन्न अवसरों पर। रिवील हिम, जो उनको रहस्य क्या करती है, रिवील का मतलब होता है अंदर जो चीजें हैं, छिपी हुई चीज, उसको उजागर कर देना। Reveal him not only as an original thinker, न केवल एक वास्तविक विचारक के रूप में, but also as a great master of chess, नहीं, एक ग्रेट मास्टर ऑफ चेस्ट के रूप में भी जाने गए। एंड एडोमेटिक इंग्लिश, एडोमेटिक माने मुहावरेदार अंग्रेजी। इन द फ्लोइंग एक्सट्रैक्ट, ये जो आपका एक्सट्रैक्ट पढ़ रहे हैं, उदाहरण पढ़ रहे हैं, Indian Civilization and Culture, कौन सा अभी पढ़ रहे हैं? Indian Civilization and Culture. Gandhi talks about, Gandhi ji talks about, Gandhi ji talks, बातें करते हैं अबाउट के बारे में, the sound foundation of Indian Civilization, यानी भारतीय सभ्यता के साउंड फाउंडेशन के बारे में, एक नींव के बारे में, एक मजबूत नींव के बारे में, which has successfully withstood The passage of time. ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, हो गया। तो आगे बात करते हैं। विच है सक्सेसफुली, जो सफलतापूर्वक विथ स्टूड खड़े हैं at the, uh, the passage of time. Passage of time का मतलब जो ये पैसेज है उस समय। The western civilisation, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, वेस्टर्न सिविलाइजेशन पश्चिमी सभ्यता, विच हैज द टेंडेंसी, जिसकी प्रवृत्ति है टू प्रिविलेज, बढ़ावा देना मेटेरियलिटी को, किसको? मेटेरियलिटी, भौतिकता को, can not match the Indian civilization, जो कि भारतीय सभ्यता से मैच नहीं करती है, that elevates the moral being, जो क्या करती है, नैतिकता को बढ़ावा देती है। याद रखिएगा, आप पूछेगा कि what is the difference between the Indian civilization and western civilization, तो आप बोलेंगे the western civilization which has tendency, प्रवृत्ति है टू प्रिविलेज मेटेरियलिटी, किसको आगे बढ़ाने का, मेटेरियलिटी को। मेटेरियलिटी बोलने आएगा ना, मेटेरियलिटी का मतलब होता है भौतिकता, भौतिकता माने सुख, जैसे पंखा है, मोबाइल है, लैपटॉप है, आपकी गाड़ियाँ हैं, ये सब है नहीं। Can not match, can not match, जिसका मैच नहीं हो रहा है, मैच का मतलब दोनों के साथ एक संबंध नहीं होता है, the Indian civilisation, भारतीय सभ्यता के साथ, जो that elevates the moral being, जो किसको बढ़ावा देती है, मोरल बीइंग को। Indian civilization elevates the moral being, भारतीय सभ्यता किसको बढ़ावा देती है, मोरल बीइंग्स को। किसको? मोरल बीइंग को। याद कर लीजिए आप लोग, टाइम बर्बाद मत कीजिए पीछे बच्ची लोग। और वेस्टर्न सिविलाइजेशन किसको बढ़ावा देती है? टू प्रिविलेज मेटेरियलिटी, भौतिकता को बढ़ावा देती है। करेक्ट है? तो अगर रेडी है तो कुछ क्वेश्चन मैं आपके सामने लिख रहा हूं, आप लोग उसको लिखने का प्रयास करें, क्योंकि करत करत अभ्यास के जरमति होत सुजान, और रसरी आवत जात सिल पर परत निशान। एक रसरी जो होता है अगर पत्थर पर बार बार रगड़ा जाए तो क्या हो जाती है, उस पर निशान पड़ जाती है। तो हम लोग भी अगर लगातार मेहनत करें तो क्या हम लोग का भी दिमाग बढ़ नहीं जाएगा? तो तैयार हो जाइए। और जो भी बच्चे क्लास में आते हो, किसी दूसरे सब्जेक्ट का जो बनाने का प्रयास करते हो, आज भर जो कर रहे हो कर लो, कल से अगर ऐसा पकड़े गए तो आपके लिए कुछ सजा निर्धारित की जाएगी, क्योंकि अभी यूट्यूब पर हम बोल नहीं सकते हैं, ध्यान दीजिए। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिएगा बोर्ड यहां तक दिख रहा है, यहां तक भी दिख रहा है, चलिए बढ़िया है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं और लिखने का प्रयास किया जाए। आंसर आप ही को देना है, मैं इसको देने नहीं जा रहा हूं, मैं समझा दूंगा और आप लोग देंगे। Who is the writer of Indian Civilization and Culture. Question समझ में आ रहा होगा। Who, who माने कौन, हु माने क्या होता है। देखिए इस चैप्टर में अगर आप आए हैं पढ़ने तो सबसे पहले इन वर्ड को जरूर याद रखिए। What, when, where, who, whom, whose, नहीं, how. What means क्या होता है, नहीं, when means, when means कब, और वेयर, वेयर मीन्स कहाँ, हु कौन, हुम किन्हें, और हुज किसका, हाउ कैसे। तो ये वर्ड आपको अब बार बार तंग करेगा। और that, that माने जो होता है, who means कौन भी होता है, और जब कनेक्ट करेगा कंजंक्शन के रूप में आएगा तो जो का भी रूप लेगा। विच माने होता है कौन सा, विच माने कौन सा, या जो के रूप में भी आएगा। तो ये वर्ड जो देख रहे हो बार बार अब यूज होंगे सेंटेंस में, तो आपका कर्तव्य है कि इन वर्ड को भी क्या कर ले, याद कर ले, अच्छे तरीके से रिवाइज कर ले, क्योंकि जिंदगी बहुत अनमोल है बाबू आपकी। थोड़ी थोड़ी करके समुद्र भर जाती है बूंद बूंद से। तो आपका तो पहला क्वेश्चन समझ में आ गया, who is the writer of Indian Civilization and Culture, कौन भारतीय सभ्यता और संस्कृति के लेखक है। तो कैसे लिखेगा answer, Mahatma Gandhi is the writer of Indian Civilization and Culture. क्या कोई समस्या? लिख पाओगे ना? अपने खुद लिखो, प्रैक्टिस करो। दूसरा, write the full name of M K Gandhi. M K Gandhi का फुल नेम क्या था बता सकते हैं? Mohandas Karamchand Gandhi. Second question, third question है, when was Gandhi ji born? Gandhi ji का जन्म कब हुआ था? तो 2 अक्टूबर 1869। अब इंग्लिश में बोलने का प्रयास करें। We are Indians but, but we have knowledge to speak English. हम लोगों के पास क्षमता है कौन चीज करने का, अंग्रेजी बोलने का। अगर नहीं है तो मैं आपको सिखा दूंगा स्पोकन क्लास के माध्यम से। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए, नहीं और दूसरे से भी करवाइए और शेयर कीजिए लिंक को। अगला क्वेश्चन है, When was he, ही माने Gandhi ji, when was he died, उनकी मृत्यु कब हुई थी? ठीक है, और अगला क्वेश्चन है, who is known as Bapu और the father of the nation, the father of the nation, Bapu और राष्ट्रपिता के रूप में कौन जाने जाते हैं? कौन जाने जाते हैं? महात्मा गांधी। लिखेंगे Mahatma Gandhi is known as Bapu और the father of the nation. Next question है, which weapons did he use as a chief weapons? Chief weapons, मुख्य हथियार के रूप में कौन से नहीं वीपन्स का प्रयोग करते थे? नहीं, कौन? गांधी जी। तो कौन सा? Truth and non violence use ना used as a chief weapons. Since when, since when did he completely dominated Indian politics? Politics. Since when, कब से, since when has he been completely dominated Indian politics? कब से वे कह रहा है कि कब से महात्मा गांधी भारतीय राजनीति में पूरी तरीके से छाए रहे? तो 1915, फ्रॉम 1915 टू 1948।
Mahatma Gandhi wrote for dash. Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi wrote for dash. कहता है महात्मा गांधी ने लिखे थे के लिए, किसके लिए लिखे थे, कौन सा मैगजीन्स था? यंग इंडिया के लिए लिखे थे। नहीं,
सर सेवन में क्या
who, which weapons did he use, since when, कब से has he been completely dominated Indian politics, कब से वे भारतीय राजनीति में सक्रिय रहे। Who talks about the sound foundation of Indian civilization, Indian Civilization. क्या कर रहे हैं क्वेश्चन सुनिए पहले। Who talks, कौन बातें करते हैं the sound foundation of Indian civilization, भारतीय सभ्यता और संस्कृति के बारे में। और लास्ट, लास्ट क्वेश्चन आज का देते हैं। क्वेश्चन है which has the tendency to privilege materiality lity cannot match the Indian civilization, Indian civilization that elevates the moral being, लास्ट क्वेश्चन है कि which has the tendency, यानी किसके पास प्रवृत्ति है to privilege materiality can not match the Indian civilization that elevates the moral being. यानी हिंदी समझने का प्रयास किया जाए।
सर दस मिनट क्या लिखा?
एक मिनट, टेन नंबर क्वेश्चन है कि which has, which has the tendency to privilege materiality can not match the Indian civilization that elevates the moral being. Question है कि which has the tendency, किसके पास प्रवृत्ति है टू प्रिविलेज, यानी प्रिविलेज यानी सुविधा, मेटेरियलिटी भौतिकता का, can not match जो मैच नहीं करती है the Indian Civilization भारतीय सभ्यता और संस्कृति से, दैट जो मैच माने मेल खाना होता है, नहीं मेल खाना, मेल नहीं खाती भारतीय सभ्यता से, जो किसको बढ़ावा देती है, मोरल बीइंग। पता होगा आपको को किसकी प्रवृत्ति है टू प्रिविलेज, विशेष सुविधा देना, विशेषाधिकार दिलाना भौतिकतावाद को, किसको है, वेस्टर्न सिविलाइजेशन। बुक होगा तो आपको अच्छा से और समझ में आएँगे, नहीं ऐसे जिनके पास यूट्यूब है, मैं तो अभी जितना पढ़ाया हूं उसका भी डाल दूंगा शुरुआत में और एक अंत में, आराम से वहां से पढ़ लेना एक बार स्क्रीनशॉट लेकर। और जिनके पास बुक नहीं है कृपया जल्दी से मार्केट से बुक को ले लिया जाए, पचास रुपये दाम है, नहीं क्योंकि और जिनके पास है किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी। तो मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दे, नहीं और नए व्यूअर्स तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। अगर चाहते हो कि ऐसा ही वीडियो आपको मिलते रहे तो इसके लिए करना पड़ेगा आपको इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस। तो मिले फिर एक और वीडियो के साथ, तब तक take care, bye bye, thanks for watching, जय हिंद, जय भारत। हटा दीजिए।